हेलो स्टूडेंट, एक बार फिर से आपका स्वागत है विद्यार्थी कोचिंग सेंटर के इस यूट्यूब चैनल पे। आज हम फिर से आपके लिए बायोलॉजी के कुछ क्वेश्चन लाए हैं, वैसे क्वेश्चन जो एग्जाम में आने के चांसेस अधिकतर होते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का अपना पहला क्वेश्चन। हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, पत्तियों में गैसों का आदान प्रदान कहाँ होता है? हमारे पास ऑप्शन है शिराओं में, ऑप्शन बी है हमारे पास रंध्रों में, ऑप्शन सी है मध्य शिरा में और ऑप्शन डी है हमारे पास इनमें से कहीं नहीं। आपको बताना है कि पत्तियों में गैसों का आदान प्रदान जो होता है वो कहाँ होता है। आ, इसमें आपका सही आंसर है रंध्र में, रंध्र यानी कि स्टोमेटा में। स्टोमेटा ही हमारा वो जगह है प्लांट के पत्तियों में जहाँ से गैसों का आदान प्रदान होता है। यहीं से सी ओ टू प्लांट्स के पत्ते के अंदर जाता है, ऑक्सीजन बाहर निकलता है और हमारा जो वाष्प जो होता है वो रंध्र के ही सहायता से वातावरण में मिलता है। बढ़ते हैं हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा आज का अगला क्वेश्चन है, कौन सी क्रिया सभी जीवों के लिए अनिवार्य है? हमको बताना है ऐसा कौन सा क्रिया है जो सभी जीवों के लिए अनिवार्य है। हमारे पास ऑप्शन है, हमारा ऑप्शन ए है प्रकाश संश्लेषण, ऑप्शन बी है वाष्पोत्सर्जन, ऑप्शन सी है हमारे पास श्वसन और ऑप्शन डी है चलन। आपको बताना है इनमें से कौन सा क्रिया है जो जीवों के लिए अनिवार्य है, प्रकाश संश्लेषण, वाष्पोत्सर्जन, श्वसन या फिर चलन। तो इसका सही आंसर है श्वसन। श्वसन ऐसा क्रिया है जो सभी जीवों के लिए अनिवार्य है। प्रकाश संश्लेषण और वाष्पोत्सर्जन सिर्फ प्लांट में होते हैं, चलन हम लोग एनिमल्स करते हैं और श्वसन ऐसी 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 क्रिया है जो प्लांट्स और एनिमल मतलब सभी जीव करते हैं। बढ़ते हैं हम लोग अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा आज का अगला क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा, इनमें से कौन मनुष्य के छोटी आंत का भाग नहीं है? पिछले वीडियो में हम लोगों ने एक छोटी आंत से एक क्वेश्चन किया था, आज फिर से एक छोटी आंत पे क्वेश्चन है। इनमें से कौन मनुष्य के छोटी आंत का भाग नहीं है? हम लोग जानते हैं कि मनुष्य के छोटी आंत का तीन भाग होता है और हमको बताना है कि इनमें से कौन छोटी आंत का भाग नहीं है। ऑप्शन ए है इलियम, ऑप्शन बी है जेजुनम और ऑप्शन सी है ड्यूडोनी ड्यू डिओडिनम और ऑप्शन डी हमारे पास कोलन। आपको बताना है कि इनमें से कौन छोटी आंत का भाग नहीं है, इलियम, जेजुनम, ड्यूडोनियम, कोलन। तो इसका सही आंसर है आपका कोलन। कोलन हमारा छोटी आंत का नहीं बड़ी आंत का भाग है और इलियम, जेजुनम और ड्यूडोन डिओडिनम आपका तीनों छोटी आंत का भाग है। बढ़ते हैं हम लोग अपने आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में पाचन की क्रिया कहाँ से शुरू होती है? हम लोग जो खाना खाते हैं उस खाने का जो पाचन है वो शुरू कहाँ से हो जाता है? ध्यान से इसका आंसर दीजिएगा। इसका पहला ऑप्शन है मुंह से, दूसरा ऑप्शन है ग्रास नली से, तीसरा ऑप्शन है आमाशय से और चौथा ऑप्शन है हमारे पास छोटी आंत से। हमको बताना है कि मनुष्य में पाचन की क्रिया कहाँ से शुरू होती है। तो अगर आपको इसका आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में कीजिएगा। ऐसे इसका सही आंसर है मुंह से। हमारा जो खा खाना जो है वो मुंह से ही पचना शुरू हो जाता है। हमारे मुंह में सैलिवा जूस निकलती है जो मुंह से ही पाचन को क्या करती है, शुरू कर देती है। बढ़ते हैं हम लोग आज के अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा आज का अगला क्वेश्चन है, छोटी आंत में भोजन का पाचन पूर्ण होने के बाद वह क्या कहलाता है? ध्यान से सुनिएगा, जब छोटी आंत में भोजन का पाचन पूरा हो जाता है तो उस पचे हुए भोजन को छोटी आंत में क्या कहा जाता है? हमारे पास ऑप्शन है काइम, ऑप्शन बी है हमारे पास चाइल्ड, और ऑप्शन सी है हमारे पास मल, और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। आपको बताना है कि जब छोटी आंत में भोजन का पाचन पूर्ण हो जाता है तो उसके पश्चात उसको क्या कहा जाता है। तो आइए देखते हैं इसका सही आंसर। इसका सही आंसर है चाइल्ड। जब खाना हमारा पच जाता है और छोटी छोटी आंत में जब खाना पच जाता है तो उसको चाइल्ड के नाम से जाना जाता है। तो आपको आज का वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।